नमस्कार, GNB News 7 में आप सभी का स्वागत है। मैं Parvez Akhtar आज मैं मौजूद हूँ बोरीवली में और हमारे साथ मौजूद हैं ये बहुत ही अच्छे director Iqbal Ali जी और इन्होंने काफ़ी फिल्में की हैं और आइए इनसे आपको रूबरू करवाते हैं। नमस्कार सर।
नमस्कार।
स्वागत है हमारे चैनल में सर आपका।
धन्यवाद।
सर, आपने ab to jago फिल्म जो किया था उसके बाद आपका क्या एक्सपीरियंस रहा?
जी, देखिए क्या था कि मेरी पहली रिलीज़ फिल्म है ab to jago, तकरीबन 10-11 साल हो गए उनको रिलीज़ हो गए और एक्सपीरियंस तो बहुत अच्छा रहा।
जी। जी। जी।
वहाँ जहाँ हमने Rajasthan में शूट किया और Rajasthan के कलाकार थे और हमारे प्रोड्यूसर भी Rajasthan के थे, अनिल चैलानी साहब, बहुत अच्छे इंसान, बहुत नेक इंसान।
जी।
और मेरे मित्र विजय शर्मा जी, वो भी बहुत अच्छे इंसान थे। आप दोनों प्रोड्यूसर थे, दोनों एक्टर भी थे और वहाँ के थिएटर के कलाकारों ने काम किया, काफ़ी अच्छा, काफ़ी मेहनत की।
जी।
म्यूज़िक पे बहुत अच्छा काम हुआ, जलाल खान साहब ने म्यूज़िक दिया है, काफ़ी अच्छा म्यूज़िक दिया है और वो फिल्म बहुत अच्छी बनी और हमने रिलीज़ भी की वहाँ पर थिएटर में, हाँ बिल्कुल थिएटर में रिलीज़ की।
जी जी, क्या बात। जी। थिएटर में रिलीज? जी। तो उसके बाद कोई और फिल्म आपने की सर कोई?
उसके बाद देखिए मैंने शॉर्ट मूवी काफ़ी की।
जी।
अभी मैंने एक शॉर्ट मूवी की थी, उसके बाद में गिरफ्त उम, उम्र भर की।
जी।
आ, उस शॉर्ट मूवी के बारे में थोड़ा सा मैं बताना चाहता हूँ आपको। उसमें जयेंद्र भगाड़े साहब मराठी थिएटर के बहुत बड़े कलाकार हैं, काफ़ी सम्मान से उनका नाम लिया जाता है और मराठी थिएटर के वो निर्देशक भी हैं बहुत अच्छे।
जी। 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 जी जी।
तो उन्होंने उनका उनको अपने लिए एक फिल्म बनानी थी, हिंदी शॉर्ट मूवी।
जी। जी।
तो उन्होंने मुझसे कहा कि इकबाल जी, मेरा मेरी तमन्ना है कि आप इसको डायरेक्ट करें।
जी जी।
तो मैंने बोला सर ये तो मेरे लिए बहुत मतलब सौभाग्य की बात है कि आपके जैसे तो मैं डायरेक्ट करने का मुझे मौका मिल रहा है।
जी। जी जी।
तो मैंने वो फिल्म बनाई और वो फिल्म बनाने के बाद में उन्होंने बॉम्बे फेस्टिवल के अंदर उस फिल्म को उन्होंने दिया और कुछ ऐसा हुआ कि वो पिक्चर जो थी बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला उसको।
जी। जी।
उसके बाद हमने देवता की, तो देवता जो थी वो हमने ग्वालियर में की। मेरे एक मित्र हैं आमिर खान साहब, उनके साथ में वो मैंने देवता फिल्म की, वो भी काफ़ी अच्छी फिल्म बनी है।
जी जी। तो अभी हाल ही में एक वेब सीरीज आपका आया था, ये आखिर कौन, आखिर कौन, जिसका मैंने प्रमोशन भी किया था, काफी अच्छा था।
हाँ, हाँ जी। जी जी।
तो उसमें भी आमिर खान साहब थे।
हाँ, साथ में है मेरे, मेरे परम मित्र हैं और फिल्म के प्रोड्यूसर भी वही है और निर्देशन के अंदर भी मेरे साथ में है और बहुत अच्छे इंसान है, नेक इंसान है।
जी जी। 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 जी।
हम लोगों ने मिल के वो फिल्म की है।
जी जी।
चार एपिसोड हमने उसके कंप्लीट कर लिए वेब सीरीज़ के और बहुत जल्दी आपको बड़े ओ टी टी प्लेटफॉर्म के ऊपर वो फिल्म देखने को मिलेगी।
जी। जी जी। सर बेसिकली आप कहाँ के रहने वाले हैं?
देखिए ऐसा है, मेरी पैदाइश तो यहीं की मुंबई की है।
अच्छा, मुंबई की।
मेरे पिताजी की भी पैदाइश मुंबई की है, शायद उनके पित, उनके पिताजी की पैदाइश भी मुंबई की है, लेकिन आए वो पंजाब, मुंबई के, लेकिन आए पंजाब से थे।
जी। जी। मतलब खानदानी आप मुंबई के ही हैं। अच्छा अच्छा।
पंजाब से थे।
तो तो बहुत पहले की बात है, पूर्वज बहुत, हाँ हाँ। तो आपको कैसे आपको इंटरेस्ट आया कि हमको फिल्म लाइन में जाना चाहिए?
देखिए मेरे अ, अंकल जो थे मंसूर अली, काफ़ी फेमस थे, फाइटर थे और असिस्टेंट फाइट मास्टर भी थे और अजीम भाई के साथ में और सेठी साहब के डायरेक्शन में, मतलब एक्शन डायरेक्शन में, ऐसा बोल सकते हैं आप, ख़ानदानी है, पिता पिताजी भी फिल्म लाइन से थे, हाँ ख़ानदानी थे।
जी। जी जी। जी, जी। फ़िल्म लाइन से।
तो सेठी साहब के निर्देशन के अंदर एक फिल्म बन रही थी बॉम्बे 405 मील, उसमें एक, एक एक्सीडेंट के अंदर उनका देहांत हो गया, हमारे अंकल का, फाइटर थे, और उसके गम में सेठी साहब ने भी फिल्म इंडस्ट्री छोड़ दी और काफ़ी मतलब कुछ हुआ है और आप देख सकते हैं सेठी साहब की हाँ सेठी साहब की बायोग्राफी के अंदर आप देख सकते हैं, वो आपको देखने मिलेगा।
जी। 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 तो बहुत पुरानी बात है। जी। जी, जी, जी।
जी।
तो सर आपने कब ये असिस्टेंट director स्टार्ट किया? आपने असिस्टेंट director में कब लगे?
नहीं देखिए, असिस्टेंट director में ab to jago से मैं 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 इंडिपेंडेंट हुआ हूँ।
जी, जी।
दस ग्यारह साल के आ, मतलब दस ग्यारह साल हुए मुझे आ, फिल्म लाइन में इंडिपेंडेंट होकर। उसके पहले मैं असिस्टेंट ही था।
तो क्या उम्र रही होगी सर आप जब आपने फ़िल्म लाइन में कदम जी।
अभी अभी बावन साल मेरी उम्र है। मैं
नहीं तभी जब ना आपने स्टार्टिंग में जब कदम रखे कि आपको हमको जो है फ़िल्म 15-16 साल की उम्र में आपने फ़िल्म लाइन में कदम रखा है।
पंद्रह सोलह साल पंद्रह सोलह साल की उम्र पंद्रह सोलह साल की पंद्रह सोलह साल की उम्र के अंदर मैंने प्रोडक्शन किया, असिस्टेंट प्रोडक्शन मैनेजर था, बहुत से काम किए, फिर असिस्टेंट director का काम किया, जो काम मिला वो किया।
जी सर। जी। जी।
शौक था director बनने का, डायरेक्शन सीखने का, तो भाई पर्दे के पीछे तो बहुत कुछ करना पड़ता है, तो वो सारे काम करके और अभी भी सीख ही रहा हूँ।
जी। जी, जी। जी, जी। तो सर आने वाली कोई फ़िल्म आपकी जो अभी हाल ही में?
अभी देखिए मैं एक फिल्म करने जा रहा हूँ, काफ़ी बड़ी फिल्म है, ब्लड ब्लडी नाइट।
जी। जी।
उस फिल्म से मुझे काफ़ी उम्मीद है और बड़े स्केल पे कर रहा हूँ, काफ़ी उसमें जो है वी एफ एक्स वगैरह है और हॉरर मूवी है, हॉरर सस्पेंस मूवी है और काफ़ी अच्छे स्टार उसमें काम कर रहे हैं।
जी। जी, जी, जी। जी।
तो बस वो फिल्म से मुझे बहुत उम्मीद है। अभी वो मेरी बड़ी मूवी है जो मैं अभी दो चार महीने के बाद शूट पे जाने वाला हूँ।
जी, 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 जी।
जी।